जय श्री राधे। पूज्य श्री सद्गुरुदेव भगवान के चरणों में प्रणाम। कल्याण पत्रिका में आया है कि साधक को भगवत प्रेम से कभी निराश नहीं होना चाहिए। जिसको भगवान के प्रेम की चाह होती है, उसे प्रेम अवश्य मिलता है। प्रेम की भूमिका अनेक प्रकार की होती है। प्रेम की कभी पूर्णता नहीं होती। इस कारण प्रेमी को हर एक अवस्था में प्रेम की कमी का अनुभव होता है। अतः यदि साधक इस भाव से अपने में प्रेम की कमी का अनुभव करता है, तब तो ऐसी बात नहीं है कि उसको सदैव नित्य नया रहने वाला प्रेम प्राप्त नहीं हुआ, क्योंकि प्रेम का यह स्वभाव ही है। प्रेम अनंत है, प्रेमास्पद प्रभु भी अनंत हैं, प्रेम की लालसा भी अनंत है। फिर जहाँ दोनों अनंत हों वहाँ पूर्णता कैसे हो? यदि प्रेम की इच्छा रहते हुए सचमुच भगवत प्रेम प्राप्त नहीं हुआ है तो उसके न मिलने की गहरी वेदना होनी चाहिए, दुख होना चाहिए। वह वेदना अवश्य ही भगवान का प्रेम चाहने वाले को भगवान के प्रेम की प्राप्ति करा देगी। यदि भगवान के प्रेम की चाह भी है और उसके प्राप्त न होने की तीव्र वेदना भी नहीं है, तो साधक को समझना चाहिए कि मेरे जीवन में किसी न किसी प्रकार का रस है जो मुझे प्रेम से वंचित करने वाला है। विचार करने पर या तो किसी प्रकार के सद्गुण का रस या किसी प्रकार के सदाचार का रस दिखलाई देगा, क्योंकि प्रेम चाहने वाले के मन में भोग वासना और भोगों का रस तो पहले ही मिट जाना चाहिए। जब तक भोगों में रस प्रतीत होता है तब तक तो प्रेम की चाह, प्रेम की सच्ची चाह ही नहीं होती। भगवत प्रेम का मूल्य सद्गुण या सदाचार नहीं है। अतः उस प्रेम में हर एक मनुष्य का अधिकार है। पतित से पतित भी भगवान का प्रेम प्राप्त कर सकता है, क्योंकि जिस प्रकार भक्त वत्सल होने के नाते श्री हरि अपने भक्त से स्नेह करते हैं, वैसे ही वे पतित पावन प्रभु, अधम उद्धारक और दीन बंधु भी तो हैं ही। अतः दीनहीन पतित से भी वे प्यार करते हैं, उसे भी अपना प्रेम का पात्र समझते हैं। वे मनुष्य से किसी सौंदर्य या गुण के कारण प्रेम नहीं करते, क्योंकि अनंत दिव्य सौंदर्य, अनंत दिव्य पतित पावन प्रभु अधम उद्धारक और दीन बंधु भी तो हैं ही, अतः दीनहीन पतित से भी वे प्यार करते हैं, उसे भी अपने प्रेम का पात्र समझते हैं। वे मनुष्य से किसी सौंदर्य या गुण के कारण प्रेम नहीं करते, क्योंकि अनंत दिव्य सौंदर्य, अनंत दिव्य सद्गुणों के वे केंद्र हैं। किसी ऐश्वर्य के कारण प्रभु प्रेम करते हों, ऐसी बात भी नहीं है, क्योंकि उनके समान ऐश्वर्य किसी के पास है ही नहीं। वे तो एकमात्र उसी से प्रेम करते हैं जो उन पर विश्वास करके यह मान लेता है कि मैं उनका हूँ, वे मेरे हैं। बस इसके अतिरिक्त भगवान और कुछ नहीं चाहते। इसलिए हर एक मनुष्य भगवान के प्रेम का अधिकारी है। जय श्री राधे।